मेरे प्रिय आत्मा, आज सातवां दिन है और आज का विषय है आध्यात्मिक विकास के नियम। चूँकि नियमों की श्रृंखला चल रही है, आज का विषय है आध्यात्मिक विकास के नियम। विकास का नियम यह बतलाता है कि यह नियम सभी वस्तुओं से, सभी चीज़ों से, सभी नियमों से ऊपर है। यह नियम लागू होता है खुद पर कि हम खुद को नियंत्रित कर सकते हैं या खुद में बदलाव कर सकते हैं। यह एक आंतरिक प्रक्रिया है। हर व्यक्ति के पास क्षमता है अपने भावनात्मक और आध्यात्मिक विकास के लिए। हमारे विचार और नज़रिया पर ध्यान देने की ज़रूरत है। हमारा आंतरिक विकास होता है, हमारे आसपास के लोग भी इससे प्रेरित होते हैं। यह हमारे व्यक्तिगत विकास को प्रोत्साहित कर, प्रोत्साहित करता है। इसके लिए आपको कंफर्ट जोन से बाहर आना होता है तथा यह प्रक्रिया जीवन भर की प्रक्रिया है। कठिनाइयों, चुनौतियों तथा अवसर, ये सारे आपके विकास के लिए ही। हमारी क्रिया तथा प्रतिक्रिया हमारे विकास को प्रभावित करती है। अपने जीवन की जिम्मेदारियों को स्वीकार कीजिए। विकास आपके रूपांतरण की प्रक्रिया है। इस नियम के साथ संरेखित होने पर हम प्रचुरता को प्राप्त करते हैं। मास्टर सेठ भी कहते हैं, हम अपना सृजन, अपनी वास्तविकता का सृजन खुद करते हैं। इसलिए सीमित विश्वासों को छोड़ दीजिए। इस नियम को समझने से हमें सचेतन चुनाव करने में मदद मिलती है। यह एक यात्रा है, अंतिम बिंदु नहीं है। एक खिलाड़ी, एक वैज्ञानिक हमेशा अदृश्य की तरफ बढ़ता रहता है। लॉर्ड शिवा हमेशा ध्यान में रखते हैं।
होलिस्टिक ग्रोथ के लिए, चाहे वो फिजिकल हो, मानसिक हो, भावनात्मक हो या आध्यात्मिक हो, इसके लिए प्रयास करते रहना। किसी से कोई तुलना नहीं है। हर का हर के विकास की अपनी अलग अलग प्रक्रिया है मास्टर। विकास के इन दसों नियम, ग्यारह नियम जो बताए गए आपके स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए ज़रूरी है और इस सारे सारे विकास के नियमों से ऊपर है। मास्टर, यही आज का संदेश।